खबरलवर से मिनी फवारे योजना में धूखधड़ी करने के मामले में आज गाउं हाजिपुर एक इसान पुलिस अधिक्षक कार्याले पहुँचे और पुलिस अधिक्षक को मिनी फवारे योजना में एक व्यक्ति द्वारा की गई धूखधड़ी के मामले में उचित करव उसने किसानों से कहा कि 10-10,000 रुपए देने होंगे बाकि सरकार सबसीडी के रूप में आगे देगी और मिली फवारे खेती के लिए मिल जाएंगे जिस पर उक्तव्यक्ति राजपाली आदम ने धूखा देने की नियत से मिनी फवारे के नाम पर सभी किसानों से 10-10,000 पाते में दलवा कर वह पैसे भी खड़क लिए इस पर किसानों ने उक्त व्यक्ति राजपाली आदम के से बात की तो राजपाली आदम ने प्रिसाशन का ड़र दिखा कर जान से मारने की धंकी दे कर किसानों को भगा दिया इस पर किसानों ने पिलिस अधिक शक्त से उक्त व्यक्ति के खिलाफ तरवाई की मान की है दंड मिले हमार साथ जो प्रोड मिला हुआ हमको न्याय मिले उसको दंड मिले लगबक कितने लोगों के साथ थागी की पंद्रे लोग हैं पंद्रे लोग हैं और हर प्रिते किसान से 10,000 रुपे भी ले गया और 55% सब्षीडी उठा लिए उसमें किस चीज को कहके लेकर गया था हुआ हैं आपको हम दिला देंगा अरकिसान को और 11,000 रुपे आप हमको दे दो और बाकी में सरकार से ले लूँगा आपके 10 दिन में फ्वारे पहुंच जाएंगे ने तो फ्वारे पहुंचे ने वो पैसे मिले राठ नगर में रहता है वो अब तो इसकी गिरफ तारीक हम मांग करना है कि ऐसे व्यक्ति को और ठगी नहीं करें हमारे साथ तो हुआ यह समाज में और किसी की साथ ठगी नहीं करें और को ठगा नहीं जा इसलिए हम इस पीसापको ग्यापन देना है क्या नाम है उसका राजपालियादव आपका राजेश